हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम अपनी सीरीज़ में वर्ड meanings की सीरीज़ में चलिए कुछ और आगे शुरू करते हैं, ठीक है। सो आज के वर्ड्स ज़्यादा नहीं लेंगे, अ, कुछ ऐसे मैसेजेस आए हैं कि वर्ड्स ज़्यादा हो जा रहे हैं। वेल, तो आपकी ईज़ के लिए, आपकी हेल्प के लिए उसको हम कम ही लेंगे, बट जितने लेंगे आप अच्छे से याद कर पाएंगे। Okay, well so nothing else, ठीक है। नथिंग एल्स मतलब कुछ नहीं, nothing, N O T H I N G, nothing else, E L S E else, ठीक है। तो नथिंग एल्स क्या होता है? नथिंग एल्स का मतलब कुछ भी नहीं। अब इसको यूज़ कैसे करें? Nothing else, like I have told you everything, I have nothing else to tell you more. Okay, I have told you everything, I have nothing else to tell you more. Okay, now add, add, A double D, add, simple word है, ऐड करना, जोड़ना। मैथ्स में जानते हैं हम लोग ऐड करते हैं। So like you can just two words sentence कैसे होता है, दो शब्दों वाला वाक्य कैसा होता है? Add it, okay, add it, that is इसे जोड़ो। हाँ, अच्छा, ब्रेड, रोटी, ब्रेड रोटी जो आप जानते हैं वो, वेल, जो हम लोग यूज़ करते हैं वो ये होता है कि B R E A D bread, bread माने रोटी, जो, जो आपकी जो ब्रेड आती है, ठीक है ना। बट चपाती वर्ड होता है रोटी के लिए, ठीक है ना। जो हम लोग जो खाते हैं दाल चपाती होती है, that is not exactly bread. Okay, bread is जो, जो पैक्ड आता है वो ब्रेड होता है, ठीक है। अच्छा, सो अभी आपके लिए produce, P R O D U C E, produce, okay, P R O D U C E, produce. Produce क्या होता है? प्रोड्यूस माने किसी चीज़ को पैदा करना, ठीक है ना। प्रोडक्शन उसी वर्ड से बना है। प्रोड्यूस से क्या बनता है? प्रोडक्शन, ठीक है ना। जो कंपनी किसी चीज़ को प्रोड्यूस करती है, पैदा करती है, तो वो क्या करती है? प्रोडक्शन करती है अपने यहाँ, ठीक है। अच्छा, फिर आता है harm, H A R M, harm. Harm क्या होता है? किसी को तकलीफ पहुंचाना, किसी को कोई नुकसान पहुंचाना, उसे क्या कहते हैं? हार्म कहते हैं। Don't harm anyone, okay, don't harm anyone by your words, by assault. Assault क्या होता है? मतलब uh, किसी तरीके से आक्रमण करके, ऐसा कुछ नहीं करना चाहिए, किसी को वर्ड से हार्म नहीं करना चाहिए, तो हार्म वर्ड हो गया, ओके। तो आगे बढ़ते हैं। फिर आ गया सॉलिटरी। सॉलिटरी क्या होता है? सॉलिटरी माने होता है अकेला। वर्ड्सवर्थ की एक पोएम है सॉलिटरी रीपर, ठीक है ना। वो अकेले एक लड़की है जो एक खेत में काम कर रही है तो वो क्या है? Solitary reaper okay now solitary word होता है सॉलिटरी ठीक है? S O L I T A R Y solitary ठीक है? सॉलिटरी अच्छा तो अकेला तो सॉलिटरी इंसेक्ट क्या हो सकता है? तो जो अकेला रहने वाला इंसेक्ट है ना I N S E C T insect जो कीड़े अकेले रहते हैं उन्हें इन सॉलिटरी इंसेक्ट कह सकते हैं ओके अच्छा बेली बेली क्या होता है? बेली फैट होता है ना आपका बेली बेली मतलब उदर का पोर्शन होता है। कुछ लोग पतले होते हैं बट बेली उनका बहुत पेट के पास बहुत चर्बी होती है, मांस होता है, फैटी होता है हम्म तो उसे क्या बोलते हैं? बेली। तो आजकल ये जो फिटनेस का एक बहुत ही अच्छा लोगों के अंदर जागरूकता आ रही है तो उसमें लोगों क्या क्या ध्यान दे रहे हैं कि हमारा बेली फैट कम हो, ठीक है? तो बेली बोलते हैं, बहुत ही प्रचलित वर्ड है ये बेली बेली फैट। हाँ बेली फैट करके ही इसको याद कीजिए कि my belly fat is very much, okay. So उसके बाद होता है एल्यूड। एल्यूड क्या होता है? E L U D E, elude. Elude क्या होता है? बचाव, ठीक है ना। एल्यूड माने होता है बचाव, या एल्यूड्स कर दे तो क्या हो जाएगा? बचाव करता है। किसी भी क्रिया के आगे अगर हम एस लगा देते हैं तो वो ता है हो जाता है, ठीक है, ता है बोलते हैं बच्चा। दिस एल्यूड्स यू, ठीक है, this this act eludes you from something else, any kind of thing, okay. So तो ये एक्ट क्या है? एल्यूड्स, ठीक है ना, आपका बचाव करता है, ठीक है ना। Wearing a helmet eludes you from any kind of harm to your head, हाँ, तो एल्यूड्स, एल्यूड्स बचाव करता है, ठीक है ना, एल्यूड्स, ई से एल्यूड्स, ओके। फिर आता है स्टिंग। स्टिंग माने क्या होता है? S T I N G, S T word और I N G हम जानते हैं, ठीक है। तो स्टिंग हो गया। स्टिंग क्या होता है? ऐसे डंक मारना, स्टिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? स्टिंग कर दिया। This this insect is very stinging, ठीक है ना, डंक मारने वाला इंसेक्ट है। मच्छर क्या करता है? डंक मार देता है, स्टिंग कर देता है, ठीक है ना। एस टी फिर I N G, sting, ठीक है। फिर wasp, W A S P, क्या वर्ड है? W A S P, wasp, okay. Wasp क्या होता है? ततैया को कहते हैं, ततैया कहते हैं वास्प, ठीक है, वास्प। फिर लॉबस्टर, लॉबस्टर क्या होता है? L O B S, lobster, T E R, okay, lobster. Lobster क्या होता है? जो समुद्री झींगा होता है उसे क्या कहते हैं? लॉबस्टर कहते हैं, खाया जाता है, ठीक है, तो उसे लॉबस्टर कहते हैं। सी फूड में आता है। सी फूड क्या होता है? सी फूड होता है आपका जो समुद्र से निकलने वाले जो भी जीव जंतु जिनको खाने के लिए यूज़ किया जाता है उन्हें क्या बोलते हैं? सी फूड कहते हैं, ठीक है। तो कोस्टल एरिया क्या होता है? अब इसी से और आगे बढ़ते हैं। कोस्टल एरिया क्या होता है? तो समुद्र के किनारे के जो एरियाज होते हैं उनको कोस्टल एरियाज कहते हैं। तो कोस्टल एरियाज में खाया क्या जाता है? वहाँ पे सी फूड खाया जाता है, ठीक है।
उनको पकाने का तरीका थोड़ा अलग होता है, तो उनका कुकिंग मेथड थोड़ा अलग होता है। क्या होता है? कुकिंग मेथड थोड़ा अलग होता है, ठीक है। तो हमने एक वर्ड से कितने सारे वर्ड सीखे। लॉबस्टर, लॉबस्टर से हम पहुँचे क्या? समुद्री झींगा। समुद्री झींगा से हम कहाँ पहुँचे? सी तक। तो सी से क्या मिला? सी फूड मिला, ठीक है ना। फूड, खाने वाली चीज़ सी फूड हो गई। तो सी फूड रहेगा तो वहाँ का एरिया क्या हो गया? वो हो गया हमारा कोस्टल एरिया, ठीक है, कोस्टल एरिया हो गया। चलिए फिर आ गया horny, H O R N Y, horny. Horny क्या होता है? वेरी कठोर, कठोर है। This person is even horny, हाँ, दिस, दिस, और the stones are always horny, हाँ, बहुत हॉर्नी होते हैं, मतलब कठोर होते हैं। सो हॉर्नी, ओके, लाइक अच्छा फिर हो गया फोर्सेप्स। फोर्सेप क्या होता है? Forcep, F O R C E P, forcep, forcep, F O R four C E P cep, forcep. Forcep क्या होता है? फोर्सेप होता है कीड़ों का चिमटी जैसा अंग जो होता है उसको फोर्सेप कहते हैं, ठीक है ना। क्या होता है, हम लोग के बाइसेप्स होते हैं, बाइसेप्स, ओके, तो, तो, जो डोले शोले होते हैं उनको क्या बोलते हैं? बाइसेप्स। तो, तो कीड़ों के क्या होते हैं? फोर्सेप्स होते हैं, बाइसेप्स, फोर्सेप्स। बाइसेप्स किसके होते हैं? ह्यूमन में होते हैं, ठीक है ना। तो बाइसेप्स हो गए आपके। तो फोर्सेप किसके होते हैं? वो कीड़ों के होते हैं। वो चिमटी की तरह की, की तरह जो अंग होता है उसको क्या कहते हैं? फोर्सेप कहते हैं, ठीक है, ओके। देन ऑब्वियस, ऑब्वियस क्या होता है? वेरी ऑब्वियस, ऐसे लोग बोलते हैं वेरी ऑब्वियस, बहुत ही स्पष्ट सी बात है। The matter is very obvious before you, why are you not understanding ना। The matter is very obvious और the, the result is, the result was obvious, यही होना ही था, है ना। If you are, you were not studying, I was watching you, the result was obvious, okay, so obvious ना। आप नहीं पढ़ रहे थे, मैं देख रहा था, तो जब मैं देख रही थी कि आप नहीं पढ़ रहे थे, the result was obvious, you are sure to fail ना। सो दिस इज व्हाट कि ऑब्वियस, ठीक है, ऑब्वियस दैट इज स्पष्ट, सही होना, सुस्पष्ट चीज़ है। तो ऑब्वियस एग्जाम्पल क्या है? और, uh, somebody was working very hard, so his success was very obvious ना। You are working very hard, your success is very obvious example, okay, your success will be an example, an very obvious example ना। So obvious, okay, then <coughs> obvious example. Then infrastructure. जब मैं इंग्लिश पढ़ती थी मुझे खुद ना समझ में आया कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर कहाँ ढूँढने जाए, ये कौन सा स्ट्रक्चर है इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रा कौन सी चीज़ है, इंफ्रा तो रेड किरणें हो पता है थोड़ा थोड़ा, ये इंफ्रास्ट्रक्चर कौन सी चीज़ है ना। तो इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है हम समझते हैं इसको, ठीक है। सो इसका मतलब होता है आधारिक संरचना, आधारिक संरचना, आधारिक क्या होता है? जो भी किसी जगह का आधार हो, ठीक है ना, जिससे वहाँ पे आपने एक, मान लीजिए आप एक ने, आपने एक बड़ी सी ज़मीन ली, ठीक है, वहाँ पे आपने रोड्स बनाई, वहाँ पे आपने लाइट्स बनाई, वहाँ पे आपने ब्लॉकिंग की, जगह जगह पे लोगों के लिए घर बनाने की जगह बनाई, ठीक है ना, अगल बगल से रोड निकाली, छोटी छोटी स्ट्रीट्स निकाली, ठीक है ना, वहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम लगाया आपने, हाँ, सीवेज सिस्टम लगाया वहाँ पे आपने। तो अभी आप वहाँ पे क्या कर रहे हैं, वहाँ पे प्रॉपर सिक्योरिटी के लिए बाहर से एक बाउंड्री की, गेट किया ना, तो उसको उसकी कनेक्टिविटी की, वहाँ पे एक सुपरमार्केट की, तो ये सब क्या चीज़ है, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर, ठीक है ना। आप किसी भी जगह को जब जाते हैं तो सोचते हैं भाई वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या है कि वहाँ की जो सुविधाएँ हैं जिनके बेस पे हम जिएंगे, जिनके बल पे हम जिएंगे, वो क्या कहलाएगा, वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर कहलाएगा, ठीक है। आधारिक सुविधाएं जो हैं, ठीक है ना, संरचना जो वहाँ की है, ठीक है। अच्छा, इन्फेक्शियस, इन्फेक्शियस, सो इंफ्रास्ट्रक्चर का स्पेलिंग नहीं देखा हमने ना, infra, I N F R A, infra, I N F R A, in and fra, एकदम अलग कर दीजिए, I N in, F R A fra, infra. और स्ट्रक्चर का स्पेलिंग क्या हो गया आपका, एस स्ट्रक तक पहुंचते हैं, स्ट्रक, स्ट्रक भी नहीं पहुंचते, ट्रक तक पहुंचिए आप, एस लगाया, ट्रक लिख लिया, टी आर यू सी, ठीक है ना, ट्रक कर लिया। फिर चर, चर के लिए क्या वर्ड, क्या वर्ड होता है, टी यू आर ई, चर, ठीक है ना, इंफ्रा स्ट्रक एंड चर, है ना। इन को अलग किया, फ्रा को अलग किया, एस को एकदम सेपरेट कर लीजिए और ट्रक बना लीजिए, है ना। तो इन फ्रा इस ट्रक एंड चर, ठीक है ना, टी यू आर इंफ्रास्ट्रक्चर, ऐसे करके उसको याद कर सकते हैं, ठीक है। चर के लिए हमेशा याद रखिए, ज़्यादातर मोस्टली जगहों पे क्या होता है, टी यू आर ई चर होता है, ठीक है। फिर आता है इन्फेक्शियस, इन्फेक्शियस, ठीक है ना, इन्फेक्शियस क्या है, आई एन एफ, इन हो गया, इनको अलग कर दीजिए, I N in fec, F E C, fec तक पहुंचते हैं, तो इनफेक हो गया, इन्फेक्शियस, श वर्ड जो होता है वो एस से भी होता है, सी से भी होता है और टी से भी होता है। टी वाले के साथ मोस्टली आई आता है, ठीक है। तो infectious, I N F E C शियस, T I O U S, ठीक है, इन्फेक्शियस माने क्या होता है, इन्फेक्शियस क्या चीज़ें होती हैं, डिसीज होती है इन्फेक्शियस, ठीक है, संक्रामक जो होती है वो इन्फेक्शियस डिसीज, इन्फेक्शन जिससे हो जाए, ठीक है ना। मुझे छींक आ रही है, आप मेरे बगल में बैठ गए तो स्नीज से, हमारी स्नीज से क्या हो जाएगा, मेरी स्नीज से आपको that is an infectious thing, ठीक है ना, तो वो उससे आपको क्या हो जाएगा, आपको भी जुकाम हो जाएगा, ठीक है ना, you will also caught by the cold, है ना, आपको भी जुकाम हो जाएगा। <clears throat> Then okay urban, okay urban क्या होता है? अर्बन को हमेशा रूरल के साथ याद रखिए आप, अर्बन एंड रूरल, ठीक है ना। जहाँ अर्बन होता है वहाँ रूरल, उसका ऑपोजिट क्या होता है? Rural. So urban, U R R N B N बन, ठीक है ना, अर्बन। अर्बन मतलब होता है शहरी, तो ग्रामीण, शहरी का विलोम क्या होता है? ग्रामीण। तो शहरी हमारा क्या हो गया? U R B A N urban and rural, ठीक है ना, R U R A L rural, शहरी और ग्रामीण, ठीक है, अर्बन। चलिए फिर आता है to which area do you belong, या to which area do you belong, belong, okay, that is urban और rural. So you take that area to which you belong ना, कैसे होता है वो? तो अर्बन में टिक कर देते हैं, फॉर्म भरने के समय में दिखाई पड़ती है ऐसी सारी चीज़ें ना, तो कभी रूरल में टिक कर देते हैं, कभी अर्बन में टिक करते हैं, शहरी या ग्रामीण, ठीक है। फिर आता है कॉन्स्ट्रेंट्स, प्रतिबंध, कॉन्स्ट्रेंट, कॉन्स्ट्रेंट, कॉन्स, ट्रेन, ट्रेन की स्पेलिंग सब जगह ट्रेन ही होती है, ठीक है ना, तो T R A I N train ही होता है, ठीक। तो कॉन्स को याद करना है, C O N S cons, train ट, ठीक, ट लगा दिया, टी, टी से ट हो जाएगा, ठीक है। सो कॉन्स्ट्रेंट, कॉन्स्ट्रेंट क्या होता है? प्रतिबंध, ठीक है, प्रतिबंध, उसको क्या बोलते हैं? कॉन्स्ट्रेंट होता है, ठीक है ना, कॉन्स्ट्रेंट। अच्छा, जैसे कि अदर कॉन्स्ट्रेंट कैन प्रीक्लूड, ऐसे करके समझ सकते हैं। वेल कॉन्स्ट्रेंट माने जो भी प्रतिबंध है, ठीक है। अच्छा, सो थोड़ा सा और लेंगे और उसके बाद इसको फिनिश करेंगे। क्रैमिंग, ओके, क्रैमिंग क्या होता है? रटना, रटने को क्या बोलते हैं? क्रैमिंग करते हैं। So students, I think we have discussed a lot of, um, uh, words. I wish this video will be very helpful for you all, and if this video gets or you get some, uh, help from this video, please like and subscribe my channel, and thank you so very much.